हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप सब? Namaste Exam के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है इस current affairs में, वो हम डिस्कस करने वाले हैं China के बारे में। बेसिकली दोस्तों न्यूज़ अभी आई है, आपने काफ़ी सारे न्यूज़पेपर में देखा होगा कि World Trade Organization ने China को अभी developing country का status है वो दिया है। तो हम जानेंगे इस वीडियो में कि क्या developing country का टैग या विकासशील देश क्या होते हैं, WTO कैसी इनकी अप्रोच रहती है और कैसे क्या सिस्टम है, वो एक एक चीज़ हम जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और इसमें आपको शायद दिख रहा है कि China बहुत ही खुश है कि भैया उसको developing country का टैग है वो मिल गया है। तो हम देखेंगे कि China को इससे क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं, प्लस में वर्ल्ड की बाकी जो अदर कंट्रीज हैं उनको इससे क्या-क्या नुकसान है, फ़ायदे हैं, वो एक एक एंगल हम यहाँ पे क्या है कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग फटाफट इस वीडियो को अच्छे से देखिए, यहाँ पर काफ़ी सारे जो पॉइंट्स हैं वो भी हम कवर है वो करने वाले हैं। और इसी के साथ आपको कोई ऐसा पॉइंट लगे कि सर ये वाला पॉइंट वगैरह नहीं पता है तो वो हम आगे डिस्कस कर लेंगे, देखते हैं क्या है फटाफट। लेकिन दोस्तों आर्टिकल को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ थोड़ी बेसिक चीज़ें हैं वो बताना चाहूँगा। तो कुछ बेसिक से हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारी जो स्टार्टिंग होती है वो करते हैं हम वर्ल्ड बैंक से। वर्ल्ड बैंक यानी विश्व बैंक। दोस्तों वर्ल्ड बैंक है ना, वो बेसिकली कंट्रियों को चार कैटेगरी में डिवाइड करता है। चार कैटेगरी कौन कौन सी हैं वो बताता हूँ। सबसे पहले ध्यान से सुनना, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और एग्जाम की दृष्टि से हर एक एग्जाम में बहुत महत्वपूर्ण है। यानी विश्व बैंक है, वर्ल्ड बैंक है, वो बेसिकली कंट्रियों को चार कैटेगरी में क्लासीफाई करता है। नंबर वन कैटेगरी वो होती है जिसकी इनकम लो हो या लो इनकम कैटेगरी, शॉर्ट में बोल रहा हूँ, ठीक है। दूसरा होता है वो होता है मिडिल इनकम, और तीसरा होता है वही मिडिल इनकम में भी एक पार्ट है जो अभी आपको समझाऊंगा, और चौथा होता है हायर इनकम वाली कंट्री, हायर इनकम वाली कंट्रियां। देखो मिडिल इनकम में क्या है, बहुत सारे देश आ जाते हैं, इसलिए मिडिल कैटेगरी को दो पार्टों में डिवाइड कर दिया हमने। एक तो कर दिया मिडिल लोअर, यानी मिडिल के अंदर भी थोड़ा लोअर कर दिया, और एक मिडिल के अंदर कर दिया हायर, समझ रहे हो। इस तरीके से टोटल चार कैटेगरी हैं, उसके बेसिस पे विश्व बैंक है वो डिसाइड करता है कि कौन सा देश कौन सी इनकम में आता है। अब सबसे बड़ी बात यह सर, कैसे पता चलेगा कि ये देश लो इनकम में है, ये देश मिडिल इनकम में है, कैसे हाई में है? तो दोस्तों इसके पीछे का जो लॉजिक है वो समझाता हूँ। इसके पीछे की जो कहानी है वो ये है कि हर एक देश आपको पता है कुछ ना कुछ इकोनॉमी में प्रोडक्शन वगैरह करता है, तो वहां से एक आता है जीएनआई, ठीक है। जीएनआई क्या है वो हम बात करने वाले हैं, सुनो ध्यान से। बेसिकली होता क्या है, ग्रोस नेशनल इनकम, यानी हर एक देश का पिछले साल का ग्रोस नेशनल इनकम देखी जाती है कि उसने पूरे साल भर कितनी कमाई करी उस देश ने, और उसके आधार पर डिसाइड होता है कि वो देश आपका लोअर ग्रुप में आएगा या लोअर मिडिल में आएगा या लोअर अपर मिडिल में आएगा या फिर हायर इनकम कंट्री में आएगा, समझ गए। यानी वर्ल्ड बैंक है वो कंट्रियों को चार कैटेगरी में डिवाइड करता है। हिंदी में हम बात करें तो निम्न इनकम वाली कंट्री, निम्न मध्यम इनकम वाली, उच्च मध्यम वाली और हायर इनकम वाली कंट्री। और ये साल हर साल के हैं, ये वर्ल्ड बैंक एक जुलाई को बेसिकली पिछले साल का डेटा देख के काम है वो करता है। अगर हम बात करें India की, तो दोस्तों India है वो फिलहाल अगर हम बात करें यहाँ पर तो आपका लोअर मिडिल इनकम कंट्री में आता है, ध्यान रखना, ठीक है। यानी India कौन सी है अगर हम बात करें यहाँ पर तो सेकंड वाले रैंक में आता है इसमें, लोअर मिडिल वाले में, ठीक है। ये आपको ध्यान है रखना है। ये तो मैंने बताया कि वर्ल्ड बैंक का क्लासिफिकेशन है कि भैया कौन सी देश की कितनी इनकम है, उसके आधार पर वर्ल्ड बैंक ने बता दिया और मामला फिट। अब हम चलते हैं न्यूज़ की तरफ। न्यूज़ क्या है? न्यूज़ जैसा आप सभी ने आजकल देखा होगा आर्टिकल में काफ़ी ज़्यादा द हिंदू वगैरह में भी, इंडियन एक्सप्रेस में सब में आ रहा है कि रिसेंटली World Trade Organization यानी कि विश्व व्यापार संगठन ने China या चीन को developing country यानी विकासशील देश होने का टेक दिया है। और दोस्तों ये बहुत ही बड़ा कॉन्ट्रोवर्शियल हो गया है। क्यों कॉन्ट्रोवर्शियल हो गया है वो बताता हूँ, सुनना ध्यान से। मोटे तौर पे दोस्तों ये तीन पूरे विश्व की जो कंट्री है ना, इनको तीन पार्टों में डिवाइड किया गया है। एक है वो है डेवलप देश, और दूसरा है वो है डेवलपिंग देश, और तीसरा है वो है आपका लिस्ट डेवलपिंग देश, ठीक है। मोटे तौर पे ऐसा तीन पार्टों में, कुछ बुकों में दो भी मिलेगा, दो ये मिलेंगे डेवलप या डेवलपिंग, लिस्ट डेवलपिंग कुछ कुछ बुक्स में आपको मिल जाता है। लेकिन आप समझना कि डेवलप, डेवलपिंग और लिस्ट डेवलपिंग का मतलब क्या है। दोस्तों डेवलप देश का मतलब है वो देश जिनकी इकोनॉमी काफी ज्यादा डेवलप कर चुके हैं, बहुत अमीर देश हैं। एग्जाम्पल की हम बात करें यूएसए हो गया, प्लस में हम बात करें आपका यूएसएसआर यानी रसिया हो गया, प्लस में हम बात करें आपका यहाँ पे ब्रिटेन हो गया। ये जो कंट्रीज हैं ये कंट्री क्या हैं, डेवलप देशों में यानी ये विकसित देशों में आते हैं। किसमें आती हैं? विकसित देशों में, इनको बोलते हैं विकसित देश। और एक होती है developing country. दोस्तों developing country वो हैं जिनकी इकोनॉमी धीरे धीरे ग्रो कर रही है। ग्रो करने का मतलब क्या है, ये बेसिकली वो कंट्री है जो 1950 के दशक में आज़ाद हुई थी, यानी 1915 के राउंड सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद के हैं ये कंट्री आज़ाद हुई थी और ये लगातार अपनी इनकम को या अपनी इकोनॉमी को क्या है ग्रो करती जा रही हैं, तो इनको बोलते हैं developing country. तो वर्ल्ड की जो मोस्टली कंट्रीज हैं, लगभग हम बात करें तो वर्ल्ड की लगभग 70% जो कंट्रीज हैं वो डेवलपिंग फेज में ही हैं, ये आपको ध्यान है वो रखना है, ठीक है। और लिस्ट डेवलपिंग का मतलब है वो कंट्री जो डेवलपिंग से भी पीछे है, यानी बहुत ज़्यादा पिछड़ी हुई है, बहुत ज़्यादा गरीब हैं। बेसिकली लिस्ट डेवलपिंग में आती हैं आपकी अफ्रीका की कंट्रीज, यानी अफ्रीका के अंदर जो कंट्रीज हैं वो मोटे तौर पर लिस्ट डेवलपिंग फेज में आती है, क्योंकि वहां पर आपको पता है बहुत ज़्यादा गरीबी है, तो वो इस कैटेगरी में आती है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। अब देखो Developing country, develop country, इसका इश्यू क्या है, सारा का सारा मामला समझ में आएगा कि भाई China ने developing country का status मिला तो क्यों दिक्कत आ रही है बाकी देशों को। दोस्तों दिक्कत ये है कि सुनिए ध्यान से, मैंने क्या कहा कि developing country कौन सी है जो धीरे धीरे डेवलप हो रही है। लेकिन दोस्तों बात ऐसी होती है इंटरनेशनल लेवल पे देखो डेवलप देश तो बहुत अमीर हैं और developing क्या है थोड़े गरीब होते हैं। तो बेसिकली World Trade Organization ने एक सिस्टम बनाया हुआ है कि भैया जो develop country है ना वो developing country को थोड़ा मौका दें, यानी विकसित देश हैं वो विकासशील देशों को अपना बिजनेस करने के लिए मौका दें। और आप जानते हो जब एक देश का सामान दूसरे देश में इंपोर्ट एक्सपोर्ट वगैरह होता है तो उस पर बहुत सारे रेगुलेशन वगैरह होती हैं, बहुत सारे टैक्सेस वगैरह लगते हैं, ठीक है। तो होता क्या है कि developing कंट्रियों को World Trade Organization ने कुछ छूट दी हुई है। वो छूट ये दी हुई है, इसको हम बोलते हैं स्पेशल एंड डिफरेंशिएटेड ट्रीटमेंट। मैंने क्या कहा, developing country को ट्रेड में एक फायदा होता है, उसको बोलते हैं स्पेशल एंड डिफरेंशिएटेड ट्रीटमेंट। इसका मतलब ये है कि developing country जब अपना सामान डेवलप देशों में भेजते हैं ना तो उनके सामान को प्रायोरिटी दी जाती है, उनका सामान जल्दी लिया जाता है develop country के द्वारा। ऐसा इसलिए करती है develop country ताकि developing country है ना वो जल्दी से ग्रो कर सकें, क्योंकि दोस्तों गरीबी ज़्यादा रहेगी ना तो आपको पता है मामला गड़बड़ हो जाएगा। तो बेसिकली develop country ने ही इनिशिएटिव स्टार्ट किया था कि भैया developing country है ना हम उनको कुछ छूट देंगे, छूट ये होगी कि ट्रेड करने में ईजी रहेगा, उनके ऊपर टैक्स कम लगाएंगे, उनके सामान को प्रायोरिटी देंगे, समझ रहे हो, इस टाइप के हम क्या उनके ऊपर टैक्सेस का फायदा रखेंगे ताकि वो अपनी इनकम को ग्रो कर सकें। यानी एक तरीके से क्या है, बिजनेस में फायदा होता है developing country को अगर वो developing का टैग है वो रखती हैं। इसलिए हर एक देश ये चाहेगा कि भैया मैं developing country में रहूं ताकि वो अपना ट्रेड कर सके। और आप सब जानते हो China क्या है, एक नंबर का लालची है। China में क्या है, लालच भरा पड़ा है, तो China तो हमेशा चाहता है कि मेरा सामान पूरे विश्व में जाए ठूस ठूस कर। इसलिए दोस्तों China ने developing country का status है उसको बरकरार रखा है। अब आपके दिमाग में होगा कि भाई सर इसमें दिक्कत क्या है, तो अगले की मर्जी है, developing की है। दोस्तों दिक्कत ये नहीं है, दिक्कत सबसे बड़ी यहाँ पर ही आती है क्योंकि China ने developing country का status तो ले लिया, लेकिन समस्या पता है क्या है, देखा जाए ना तो China की इकोनॉमी वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है। यानी आज हम बात करें तो विश्व की सबसे बड़ी इकोनॉमी है वो है यूएसए। यूएसए के बाद में किसी भी देश की इकोनॉमी की जो साइज सबसे ज़्यादा बड़ी है वो है China की। यानी China की GDP है वो विश्व में सेकंड नंबर पे आती है। अब आप सोच के देखिए इतने अमीर देश को आप कैसे डेवलप, developing देश कह सकते हो, कैसे आप विकासशील देश कह सकते हो? कॉन्ट्रोवर्शियल नहीं है क्या ये? तो भाई वो बात हो गई कि मेरे पास 15-20 मर्सिडीज भी हैं और मैं गरीब भी हूँ। बताओ ऐसा हो सकता है क्या?
बिल्कुल नहीं हो सकता। भाई जिसके पास इतनी सारी वेल्थ है, इतना सारा पैसा है, वो देश कैसे विकासशील हो सकते हैं? देखा जाए तो आज दोस्तों मांग की जा रही है बाकी कंट्रीज के द्वारा कि भैया China विकसित देश नहीं रहा है, चाहे China आज विकासशील देश की बजाय विकसित देश, यानी China आज डेवलप कंट्रियों में आ चुका है, क्योंकि China ने बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट कर रखा है। तो China को developing country का जो फायदा मिल रहा था ना विकासशील देश होने का, वो China को नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि इससे क्या है मार्केट में इनबैलेंस होता जा रहा है। गोट इट? तो ये कंट्रोवर्सी वाली बात है। आई थिंक अब आपको समझ में आ गया कि इश्यू क्या है। इश्यू बेसिकली ये है कि China ने अपने को developing country का status रखा है WTO के द्वारा, लेकिन अभी देखा जाए तो China की इकोनॉमी है ना, वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है, तो वो कैसे अपने आप को विकासशील देश कह सकते हैं। अब आपके दिमाग में तुरंत एक क्वेश्चन आएगा कि सर तो क्या WTO पागल है, क्यों उसने इसको विकासशील देश का टैग दिया? दोस्तों कहानी कुछ इस प्रकार है कि World Trade Organization यानी विश्व व्यापार संगठन है ना, उसने कोई डेफिनेशन डिफाइन ही नहीं कर रखी कि कौन सा देश डेवलप होगा कौन सा developing होगा। जो डेफिनेशन मैंने आपको बताई थी वो बेसिकली सिर्फ समझाने के लिए थी, यानी World Trade Organization ने ऑफिशियली कोई ऐसा डेफिनेशन नहीं बना रखी है जो ये डिफाइन करता हो कि भैया ये फीचर्स हैं वो developing country है, ये develop country है। तो होता क्या है, हर एक कंट्री फ्री है, यानी बेसिकली WTO ने एक देशों के ऊपर ही छोड़ रखा है कि भैया आप डिसाइड करो कि आप developing में आते हो डेवलप में आते हो। समझ गए, बेसिकली बात है ये। तो China क्या है, China देखा जाए तो डेवलप हो चुका है, लेकिन फिर भी वो जानबूझ के developing का status रख रहा है ताकि वो ये दिखा सके कि भैया मेरा सामान दूसरे देशों में जाए और मेरे को फायदा मिले। तो China सिर्फ अपने कुछ फायदों के लिए बेसिकली developing country का टैग लेके बैठा है। गोट इट? ये सारा का सारा मामला था। जैसे देखो यहाँ पर आर्टिकल में दे रखा है कि World Trade Organization है ना, उसकी डेफिनेशन क्लियर नहीं है, और इसी की वजह से क्या है पूरे विश्व के अंदर हम बात करें तो लगभग टू थर्ड नेशन की यहाँ पे दे रखा है, 164 कंट्रीज ऐसी हैं पूरे विश्व में जो आज developing country में आती हैं। क्यों? क्योंकि डेफिनेशन क्लियर है नहीं, कोई क्राइटेरिया नहीं बनाया गया है, तो हर एक देश के हैं अपनी इच्छा से सभी developing में घुस जाते हैं कि मैं भी developing में हूँ, मैं भी developing में हूँ, जबकि देखा जाए तो बहुत ज़्यादा डेवलप हो चुके हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। फायदा क्या है, मैंने आपको बताया कि developing देश है ना, उनको एक फायदा मिलता है कि जब वो डेवलप देशों में अपना सामान भेजते हैं ना, ट्रेड करते हैं, तो उनके ऊपर टैक्स कम लगता है, उनको बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं, उसको बोलते हैं स्पेशल एंड डिफरेंशियल ट्रीटमेंट। तो उसका फायदा ले रहा है China, और इसलिए China ने ऐसा किया। अब हम आगे बात करेंगे कि लाभ क्या है। तो लाभ मैंने आपको बता दिया कि भैया developing देश है ना, उनको डेवलप, डेवलप देशों के अंदर बिजनेस करने में बहुत फायदा मिलता है, प्लस में उन पर टैक्स कम लगता है। इसके साथ वहाँ पे दूसरी कंट्री आके कहीं इन्वेस्टमेंट करती हैं, क्योंकि वहाँ पे बिजनेस करना ईजी होता है, लेबर सस्ती मिलती है, तो वहाँ पर ईजिली। आपने देखा होगा China developing में था तो पहले देखो यूएसए की बहुत सारी कंपनी, एप्पल वगैरह सारी कंपनी वहाँ पर आ गई। क्यों? क्योंकि वहाँ पर लेबर सस्ती तो काम करना ईजी होता है। तो मतलब क्या है विकासशील देश होने का यानी developing country होने का बहुत सारे फायदे मिलते हैं और इसीलिए सारी कंट्री कोशिश करते हैं कि हम डेवलपिंग का status लेके बैठे रहें। अब पूछा गया भाई China से कि भाई आप बताइए कि आप क्यों नहीं छोड़ रहे हैं, तो देखो दोस्तों China ने ये कहा है, China इस चीज़ को ऑफिशियली मान भी रहा है कि भाई हाँ हम विश्व की देखा जाए तो सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है और डेवलपिंग देशों में हम सबसे बड़ी इकोनॉमी लेके बैठे हैं और हम बहुत ही जल्द इसको छोड़ देंगे। लेकिन उन्होंने कोई क्लियर नहीं कहा है कि हम कब छोड़ेंगे इस चीज़ को, कब नहीं छोड़ेंगे। हाँ उन्होंने ये बोला है कि बहुत ही जल्द हम जो डेवलपिंग कंट्रीज का जो बेनिफिट है, फ़ायदा है ना, उसको हम छोड़ देंगे। कब छोड़ेंगे we don't know. यानी China अभी भी क्या है, गोलमोल बातें कर रहा है, सिर्फ फ़ायदा लेते जा रहा है। बेसिकली दोस्तों China ये देख रहा है कि जितना हो सके उतना फ़ायदा लो, जब सिचुएशन गंभीर होगी तब देखेंगे, अदरवाइज चल रहा ट्रेड का बेनिफिट लेते रहो। ठीक है, तो ये कंप्लीट आर्टिकल था। अब दोस्तों इससे क्या है, देखो बहुत सारा वैसे नुकसान भी है। अगर हम बात करें कि China के developing country होने से कुछ नुकसान है, वो क्या है, थोड़ा मैं आपको समझाता हूँ India को, ये थोड़ा मेंस वगैरह में काम आ सकता है आपको। China के developing country होने से दोस्तों सबसे बड़ा नुकसान पता है क्या है? सबसे बड़ा नुकसान ये है कि India तो खुद क्या है, आपको पता है डेवलपिंग देश है, क्योंकि India भी क्या है डेवलप नहीं हुआ है। तो बेसिकली अभी क्या है, ट्रेड जितना भी इंटरनेशनल ट्रेड होता है ना, उसमें China बेनिफिट ले जाता है, क्योंकि China की कंपनियां काफ़ी ज़्यादा आगे हैं, तो वो क्या करती हैं, अपना सामान डेवलप देशों में, यूएसए, यूके जैसे देशों में क्या है इजीली भेज देती हैं, क्योंकि उनके पास प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, तो वो ट्रेड का फ़ायदा उठा लेते हैं, जबकि India ये फ़ायदा नहीं उठा पाता। तो अभी अगर देखा जाए तो अगर China developing country की लिस्ट से हट जाएगा ना, तो सीधी सी बात है India के लिए अपॉर्चुनिटी आ जाएगी। फिर फिर India क्या है, देखा जाए तो बहुत सारा बेनिफिट ले सकता है। तो India भी कोशिश कर रहा है कि भैया China ये छोड़े या फिर मतलब हम थोड़ा अपनी इकोनॉमी को ग्रो करें। तो सरकार भी कोशिश कर रही है कि हमारे देश में काफ़ी सारी इंडस्ट्री लगाए जाएँ ताकि हम भी क्या है developing country के टेक का फ़ायदा लें खूब अच्छे से, क्योंकि China ने तो दबा के फ़ायदा लिया है, तो हम भी कोशिश कर रहे हैं। ये था दोस्तों कंप्लीट आर्टिकल, तो उसकी सारी डायमेंशन थी वो मैंने की पूरी की पूरी आपको कवर करवा दी है। तो इसी के साथ है आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। और दोस्तों आप ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो प्लस में यूपीएससी रिलेटेड जो भी आपको मटेरियल है जो अच्छी क्वालिटी का, वो सारा का सारा दोस्तों आप इंस्टाग्राम पे भी देख सकते हो। मैं डेली इंस्टाग्राम पे पाँच छः पोस्टर्स के थ्रू डेली अच्छा अच्छा मटेरियल है वो आप लोगों के लिए लेके आता हूँ। प्लस में फेसबुक पर, टेलीग्राम पर, इन जगह पर भी आपको मिल जाएगा, तो आप इसको जाके ज्वाइन कर सकते हो। अपना जो फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, इसका नाम है दोस्तों Namaste Exam, यानी आप जाके सर्च कर सकते हो Namaste Exam के नाम से, तो वहाँ पर आपको अपना चैनल मिल जाएगा, पेज मिल जाएगा और उसको जाके आप फॉलो कर लीजिए। और कोई भी डाउट वगैरह हो तो आप मेरे से पूछ सकते हो। तो फिलहाल के डिस्कशन में इतना ही है। Thank you.